दिल्ली की सियासत में Congress को बड़ा झटका लगा है। दो बार के विधायक और बदरपुर जिला अध्यक्ष Ram Singh नेताजी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। Ram Singh ने प्रदेश अध्यक्ष AJAY MAKEN और दिल्ली प्रभारी पीसी चाको पर कार्यकर्ताओं की अनदेखी करने और एमसीडी चुनाव में पैसे लेकर टिकट देने के गंभीर आरोप लगाए। साथ ही दोनों नेताओं को पद से हटाने की मांग की। Ram Singh से खास बातचीत की टोटल न्यूज संवाददाता कुलदीप शर्मा ने।
दिल्ली की सियासत में Congress को जोरदार झटका लगा है। दो बार के विधायक रह चुके Ram Singh नेताजी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और साथ में Congress नेताओं पर कई गंभीर सवाल खड़े किए हैं। मेरे साथ बातचीत करने के लिए खुद Ram Singh जी हैं। सर, क्यों इस्तीफा आपने अपने पद से दिया और जो आपका इस्तीफा है उसमें तो आपने पूरी तरीके से अपनी ही पार्टी की कलाई खोल दी है।
ऐसा नहीं है, मैंने सच्चाई करी, बात कही है। मैं पार्टी में बचपन से पार्टी में रहा हूँ, इस Congress पार्टी में। जब मैंने देखा इस Congress को ये खराब कर रहे हैं, Congress को नीचे ले जा रहे हैं, मैं कहना चाहता हूँ इन्होंने नगर निगम में भी टिकटों की सौदेबाजी करी, इन्होंने साठ टिकट मेरे जिले में पैरासूट से लड़ा दिए। पीसी चाकू के वहाँ आप चले जाइए, दो तीन आदमी रहते हैं जो दलाली करते हैं दिल्ली के अंदर। AJAY MAKEN जी हैं, वो ग्रास रूट के नेता नहीं हैं, आज तक एक झुग्गी झोपड़ी की मीटिंग नहीं करी, कॉलोनी में कहीं नहीं गए, गाँव में कहीं नहीं गए, वो सिर्फ राजनीति करते, दिल्ली के कागजी राजनीति करते हैं। इससे पार्टी कमजोर हो रही थी, मेरी आत्मा नहीं मान रही थी बहुत दिन से। मुझे बहुत पहले मेरे एक मित्र ने रोक दिया कि तुम मत उठ कहो इस बात को, परंतु मेरा मन नहीं माना। मैंने सोचा कि पार्टी तक हमें यार जनता तक ये बात पहुंचानी।
नगर निगम में जब टिकटों का बंटवारा हो रहा था और वहां पर पैसे का लेन देन चल रहा था, उस वक्त क्यों आपने चुप्पी साधी और अब अचानक से क्यों आप वो पुराने सब आरोप जो है वो लेकर सामने आ रहे हैं?
मैं उस टाइम भी इस्तीफा दे रहा था, परंतु मुझे एक मेरे बड़े अच्छे मित्र हैं जिनके बहुत मेरे ऊपर कई एहसान है, मैं नाम नहीं बताऊंगा, परंतु उनके कहने से मैंने इस्तीफा नहीं दिया। परंतु मेरे मन में एक टीस थी, मैं अंदर की आवाज मेरी नहीं मान रही थी, और मैं जो देख रहा था दिल्ली प्रदेश के अंदर, हम लोगों को एक घंटे पहले बुला लिया, हम वेट कर रहे हैं, अध्यक्ष जी आए, अध्यक्ष जी ने अपनी बात कही, जाइए दो दिन बाद बस भर कर लाइए, अध्यक्ष जी चले गए। हम इतनी देर से वहां बैठे, हमारी बात नहीं सुनी, ना हमसे पूछा गया भाई तुम क्या करोगे। तो पार्टी चलाने के तरीके होते हैं, प्रदर्शन करने के लिए हम लोगों की भीड़ इकट्ठी करके ले जाते हैं। हम वो आए, अब अपना गाड़ी में से टेम्पू पे चढ़ गए, अपनी बात कही और किसी को मिला नहीं, ना किसी को हाँ हेलो कही किसी को, ना नमस्ते कही किसी को। तो वर्कर क्या करेगा?
अपने आला कमान तक आपने ये बात पहुंचाई?
पहुंचाई कि आला कमान तक, ये पहले भी कई बार हमने कहा है, और लोग सब डर रहे थे।
कोई आदमी बोलने को तैयार नहीं होता, मीटिंग में सब लोग कहते थे। अब भी दिल्ली में से हजारों टेलीफोन मेरे पास आ रहे हैं, कह रहे Ram Singh जी आपने बिल्कुल सही आवाज उठाई। मैं कोई अपने घर के लिए नहीं कह रहा, मैं Congress पार्टी जिंदा जो राहुल गांधी जी चाहते हैं नेता, मैं वो बात कहना चाहता हूं। वो कहते हैं कि पार्टी को मजबूत करो नीचे गरीबों तक, ये गरीबों तक AJAY MAKEN इस पार्टी को नहीं ले जा सकता।
सर, आप बड़े गंभीर आरोप अपने नेताओं पर लगा रहे हैं, लेकिन सबूत क्या है?
सबूत तो जनता बताएगी, सबूत सबको पता है। प्रदेश के किसी नेता से बात करो आप, जो उनकी जलालत हो रही है वो तो टिकट के मारे नहीं बोल रहे, वो तो डर की वजह से नहीं बोल रहा कोई व्यक्ति। और नहीं, जो कुछ Congress में अब हो रहा है हमने कभी नहीं देखा। पहले जयप्रकाश अग्रवाल भी रहे, लवली जी रहे और प्रेम सिंह जी रहे, कभी
मैं टिकट में पैसे के लेन देन की बात कर रहा हूं, उसके क्या सबूत हैं?
मेरे पास जब सबूत तो ऐसा नहीं है। लोगों में आप पूरे जिले में चले जाइए, संगम बिहार से लेके प्रहलादपुर से लेके और मदरगीर तक आपको अपने आप पता लग जाएगा। मुझे प्रूफ बताने की जरूरत नहीं है।
एक चीज और जानना चाहूंगा, आप कह रहे हैं कि मैंने आला कमान तक भी अपनी ये शिकायत पहुंचाई, तो क्या आला कमान ने कोई सुनवाई नहीं की? और अगर सुनवाई नहीं की तो क्या लगता है आपको कि अभी भी इस पार्टी में बने रहने का आपका औचित्य है?
मैं इसमें यह कहना चाहता हूं, अभी हमने पार्टी को कहा है, दोबारा फिर कोशिश कर रहे हैं, एक बार हम पूरी ताकत के साथ दिल्ली में जाएंगे अध्यक्ष जी के पास, राहुल जी के पास, और अपने पूरे क्षेत्र के लोगों को ले जाऊंगा और पूरी दिल्ली के लोगों को ले जाकर हम मांग करेंगे भाई दिल्ली के अंदर अच्छा नेता बनाया जाना चाहिए जो जनता के बीच में जाए। जो हमारी वोट चली गई Aam Aadmi Party में, जब हम गरीबों के बीच में नहीं जाएंगे तो जो लोग हमें आएंगे हमारे साथ कैसे? आज हम गरीबों तक नहीं है, हम सिर्फ कागजों में चल रही है कार्रवाई।
तो क्या नेतृत्व परिवर्तन की भी आप मांग कर रहे हैं?
मेरी मांग है, मैं पूरी जनता को, दिल्ली के Congress जनों को लेकर जाऊंगा राहुल गांधी जी के पास और मांग करूंगा इन दोनों आदमी से Congress को बचाओ, कि इनको दिल्ली से हटाओ और Congress को बचाओ।
बिल्कुल, तो Congress के लिए मुश्किल का वक्त, क्योंकि उनके एक कदावर नेता ने पार्टी के ही दो बड़े नेताओं, जिनमें से दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष AJAY MAKEN का नाम भी है, उन पर गंभीर आरोप लगाए हैं और ये कहा है कि इन दोनों नेताओं के नेतृत्व के दम पर दिल्ली में Congress की वापसी होना लगभग नामुमकिन है। कैमरामैन रोहित के साथ कुलदीप शर्मा, Total Tv, दिल्ली।